आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार दिल्ली की सत्ता का रास्ता यूपी की राजनीती से होकर जाता है यही वज़य है कि यूपी की सत्ता को पाने के लिए तमाम पार्टियों के दिगजों ने अपनी पूरी ताकत जोग दी थी और सत्ता को पाने के लिए कोई भी कोर कसर नहीं छोड़ी थी और अपने अपने प्रत्याश्यों को भी पूरी तरह से सोच समझ के साथ ही चुनावी मैदान में उतारा था वई अगर बात करे तो अब यूपी में 6 चरणों का रंड सभी पाठियों के लिए पार हो चुका है और अब साथ वे रंड यानि की अंतिम चरण का मतदान हो रहा है यूपी में पहले चरण का मतदान 11 जिलों की 58 सीटों पर बीती 10 फरवरी को हुआ था पहले चरण में मतदाताओं ने उत्साह के साथ वोटिंग की और पहले चरण में शाम 6 बजे तक 58 सीटों पर 55.70 फीसद मतदान हुआ जबकि सबसे जादा वोट मुजफर नगर में डाले गए इस चरण में कईदी गज नेताओं के बेटे बेटी अभी चुनावी मैदान में उत्रे थे ऐसे में किसी के सामने अपने दादा की विरासत बचाने की चुनावती है तो किसी के सामने अपने पिता की राजनीतिक साथ को बरकरार रखने की भी चुनता है पहले चरण में यूपी के दो पूवर मुख्य मंत्रियों के परिवार के सदस्य चुनाव में है तो कई सांसदर पूवर मंत्री और विधायक के बेटे भी इस चुनाव में ताल ठोक रहे हैं लेकिन बात अगर 2017 के मतदान प्रतिशत की करे तो गौड तलब है कि 2017 के विधान सभ़ चुनावों में पहले चरण में 64 फीसिदी 2-2 प्रतिशत मतदान हुआ था जबकि इस बार 55.70 फीसद ही मतदान हुआ जिससे साफ पता चलता है कि इस बार की मतदान प्रतिशत में आज बजे तक पहले चरण में 55.70 फ्रतिशत मतदान अलीगाड में 57.25 प्रतिशत आगरा में 56.62 फ्रतिशत मेरट में 55.70 फ्रतिशत बुलन शेहर में 60.52% मत दान हापुड में 71% मत दान बाखपत में 71.30% मत दान गौतम बुध नगर में 53.58% मत दान शामली में 71% मुजफ़न नगर में 62.9% मत दान मतुरा में 58.12% गाज्याबाद में 55.31% मत दान उत्तर प्रदेश विधान सबा चुनावों के दूसरे चरण के 9 जिलों में 55 सीटों पर उत्रे उम्मीदवारों की किस्मत अभी वियम में क्याद हो चुकी है जबकि 14 फरवरी को दूसरे चरण में पिछली बार से मत दाताओं में कम उच्साह देखने को मिला चुनाव आयोक के मुताबिक दूसरे दौर की 55 सीटों पर 60.31% मत दान रहा जबकि 2017 के विधान सबा चुनावों में याकड़ा 65.53% था दूसरे चरण में पश्चिमी यूपी के मुस्लिम बेल्ट और रुहेल खंड इलाकों की वोटिंग ट्रेंड को देखें तो पिछले चुनावों से 3% कम वोटिंग हुई है वहीं दूसरे चरण में सबसे जादा मतदान अम्रोहा में 6.15% हुआ तो सबसे कम वोट बदायू में 55.91% डाली गए इस बार के मतदान प्रतिशत में गिरावट देखने को मिली है तो चलिए इस बार का मतदान प्रतिशत क्या रहा हमें एक नजर अब उस पर डालते हैं यूपी में दूसरे चरण में 5 बजे तक कुल 70.31% मतदान बिजनौर में 61.40% मतदान रामपुर में 60.10% बरेली में 57.96% अम्रोहा में 66.15% संबल में 56.88% सहारनपुर में 56.70% मुरादाबाद में 64.70% बदायू में 55.91% शौज़हापुर में 57.70% यूपी चुनावों के तीसरे चरण में यादव बेल्ट और रुहेल खंड के 16 जिलों में 69 सीटों पर मतदान हुआ चुनावायों के मुताबिक तीसरे चरण के 69 सीटों पर 57.25% मतदान रहा जबकि 2017 के विधान सबाद चुनावों में ये आकड़ा 62.21% था यानि इस बार यादव लैंड में भी मतदान प्रतिशत में गिरावट दर्श की गई तो चलिए GFX के जरीया आपको दिखाते हैं तीसरे चरण का मतदान प्रतिशत क्या रहा तीसरे चरण में शाम पांच बजे तक 57.25% मतदान फिरोजबाद में 57.35% मैनपूरी में 6.82% एटा में 63.58% कास गंज में 69.81% हात्रस में 57.61% कानपूर में 53.42% कानपूर्दिहाद में 69.11% औरैया में 58.67% फरूखाबाद में 60.34% कनउज में 60.28% इटावा में 50.42% ललितपूर में 67.50% जासी में 57.71% हमीरपूर में 58.08% जालोन में 53.84% महोबा में 61.43% तीसरे चरंड का चुनाव व्यादव बेल्ट कानपूर छेत्र और बुंदेल खंड के इलाकों की सीट पर रहा तीसरे चरंड में 11 वोटर रहम थे ब्रच के कासगंज, फिरोजबाद, मैनपूरी, एटा और हात्रस की 19 सीट है वयावत के 6 जिले कानपूर, कानपूर देहात, और रैया, फरूखाबार का नौज और इटावा की 27 सीटे है बुंदेल खंड छेतर के 5 जिले, जासी, जालान, ललितपूर, हमीरपूर, महोबा में 13 सीटों पर चुनाव संपन हुए है हलाकी सबप्रमू कखिलेश यादव के लिए अपने गड़ में पार्टी के खोई हुए सियासी आधार को दुबारा पाने का चैलेंज है इसलिए वो खुद मैन पुरी जिले की करहल सीट से चुनावी मैदान में उतरे थे तो दूसरी तरफ उनके चाचा शिफपाल यादव जस्वंत नगर सीट से इस चुनावी मैदान में अपनी ताल ठोक रहे थे इतना ही नई अखिलेश यादव ने शाक की समाज बोटों के लिए महांतल के साथ गठवंधन कर रखा है जिसका आधार इसी इलाके में है वहीं बीजेपी और अपना दल का भी लिटमस टेस्ट होना है चौथे चरण में यूपी की होट सीटों पर तेस्फरवरी को चुनाव हुए थे इस दोरान प्रदेश की राजधानी समेत अवत की एहम सीटों पर मतदान हुए चौथे चरण में चार मंत्रियों की साक भी दाव पर है वहीं सोनिय गांधी के गर्ड राय परेली में कॉंग्रिस से बगावत कर बीजेपी में शामिल हुई अधिति सिंग की भी किस्मत इस चरण में इवियम में क्याध हो गई है चौथे चरण के तराई बेल्ट और अवद इलाके की सीटों पर चुना हुए है जहां 57 प्रतिशन 4-5 फीसद वोटिंग रही हलाकि 2012 में इन 69 सीटों पर 61.55 फीसद ही वोटिंग हुई थी जबकि 2017 में 62.55 फीसद ही यहां का मतदान रहा था इस तरह से 2012 की तुल्ला में 2017 में वोटिंग में एक फीसद का इजाफा हुआ था जबकि 2017 सीटों पर वोटिंग प्रतिशन बढ़ने का सीधा सीधा फायदा बी जेपी को मिला था लेकिन इस बार के मतदान में गिरावट देखने को मिली है तो इस बार किसको कितना फायदा मिलेगा या नुकसान मिलेगा ये तो दस मार्च को ही पता चलेगा लेकिन इससे पहले चलिए नजर डालते हैं आकिर होट सीटों समेथ सभी सीटों पर मतदाता कितने जागरूप दिखे चोथे चरण में शाम पांच बजे तक 57.45 प्रतिशत मतदान पीली भीत में 61.42 लखीमपुर खीरी में 62.45 प्रतिशत सीटापुर में 58.80 प्रतिशत हरदोई 55.40 प्रतिशत लखनाव में 54.98 प्रतिशत उन्नाव में 56.68 प्रतिशत ड्राइबरेली में 58.40 प्रतिशत फतेपुर में 57.02 प्रतिशत बांदा में 57.48 प्रतिशत मतदान चारों चर्णों का शक्रवियू भेदने के बाद पांचमे चरण के चुनाव 27 फरवरी को समाप्त हुए बारा जिलों में 61.00 पर उम्मीदवार चुनावी मैदान में उत्रे थे पांचमे चरण के चुनावों में पूरे प्रदेश की नजरेटी की हुई थी क्योंकि इस चरण में प्रदेश की दो बड़ी धर्म नगरी प्रयाग राज और राम नगरी आयोध्या में भी वोद्ध डाले गए पांचमे फेज में अवद शेत्र के आयोध्यास से लेकर बुंदेल खंड के चित्रकूट के इलाकों की सीटों पर मतदान हुए जहां कुर्मी वोटर्स एहम माने जाते हैं इस चरण के चुनावों में महस 53.9 फीसद ही मतदान हुआ तो चलिए सभी 12 जिलों की सीटों पर जनता कितनी एक्टिव दिखी जीएफेक्स के जरीया आपको दिखाते हैं पांच में चरण में शाम पांच बजे तक 23.9 प्रतिशत मतदान रायबरेली में 56.06 अमेठी में 52.77 प्रतिशत सुल्तानपूर 54.88 प्रतिशत शित्रकूट 69.64 प्रतापगण 50.25 प्रतिशत कौशामबी 57.01 प्रतिशत प्रियाग राज 15.89 प्रतिशत बारा मंगी 54.74 अयोध्या 58.01 प्रतिशत बहराईच 55.00 प्रतिशत श्रावस्ती 57.23 प्रतिशत गोंडा 54.31 प्रतिशत यूपी में छटे चरण का मतदान समाप्थ हो गया है और पूरवांचल के प्रवेश द्वार कहे जाने वाले बस्ती में भी जनता ने बढ़ चड़कर अपने मताधिकार का पूरा इस्तिमाल किया है वो कहते हैं कि अगर किसी ने पूरवांचल पर फते हासिल कर ली तो वो यूपी की सत्ता काबिस करने में कामयाब हो जाता है इस चरण में मुख्यमंत्री योग्या अदितिनात, सौवे प्रिसाद मौरे, चंद्रशेखा राजाद समेट कई दिगत चुनावी मैदान में है मतदान खत्मोने के साथ ही तमाम प्रत्याशियों की किसमत भी अब इवियम में क्याद हो चुकी है लेकिन वहां की जनता भी इस बार की मतदान में थोड़ी पीछे दिखी चट्वे चरण में शाम पाँच बजे तक कुल तिरपन दशमलव तीन एक प्रतिशत मतदान बलरामपुर में 47 दशमलव साथ आट प्रतिशत महराज गंज में 57 दशमलव तीन आट प्रतिशत संत कभीड नगर 51 दो एक प्रतिशत अंबेडकर नगर 58 दशमलव शुन आट प्रतिशत दिवरिया में 51 दशमलव पांच एक प्रतिशत बस्ती 55 दशमलव 49 प्रतिशत बलिया 51 दशमलव 74 प्रतिशत गोरखपुर 53 दशमलव 90 प्रतिशत सधाड नगर 49 दशमलव 83 प्रतिशत कुशी नगर 54 दशमलव 99 प्रतिशत चुनावों से पहले और चुनावों के दोरान सभी पांचियों ने जुबानी वार और लुभावने वादों के जरिये एक दूसरे का किला भेदने की पूरी कोशिश की थी और जनता को भी अपने खेमे में लाने के लिए साम, दाम, दन, फेद सभी तरीके के रास्ते अपना लिये थे कुछ प्रत्याशियों ने जीत का ताश महनने के लिए अपनी पार्टियां तक बदल ली लेकिन अब इसका खुलासा तो दस मार्च को ही होगा कि आखिर जनता ने आगामी पास साल के लिए किसके हाथों में सूबे की सफता सौपी है प्राइम टीवी के लिए मुसकान अजमानी की रिखो प्राइम टीवी की खास रिपोर्ट में इतना ही चुनाओ की और हर दाज अपडेट के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार